प्रसकर दोस्तों स्वागत है आपका हमारे योट्यूब चैनल पर इस वीडियो में हम लोग सामान गयान के आतिम महत्पॉंट टॉप 50 कोस्टन करेंगे जो की आपके दिल्ली पुलिस कौंस्टेबल के एक्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि जन्रल लॉलिज में एक पॉर्सान आता है दिल्ली पुलिस में जिसमें टोटल आपके 50 कोस्टन मिलेंगे तो इन कोस्टन को सॉल्व करके देखिएगा कैसा टेस्ट लगता है अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस वीडियो को लाइक करें और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात कहना चाहूंगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और पास में जो बैल आइकन होता है उसको भी जरूर दबा लें ताकि आने वाले टाइम में आपको वीडियो की नोटिफिकरसन टाइम टो टाइम मिलती रहे चलिए स्टार्ट करते हैं और ये होगा प्रैक्टिस सेट नमबर वन आज के सेटन में पहला कोश्चन बनता है कि निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है तो आपको इस वीडियो में ये पहले कोश्चन में आपको गलत बताना की काउन सा गलत है तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी बाला बागी के जो तीने बहुत सही हो जाएंगे जिसमें पहला है अली नगर की संदी जो की हुई थी 1757SB में फिर वी है एकसला सौपल की संदी जो की हुई थी 1748SB में फिर C पांडी चेरी की संदी यह हुई थी 1775SB में अगला है 7764 स्विक के महात्पों वक्सर युद की समापती निमन मेंसे किस संधी से हुई option B इल्हा बाद की संधी अगला है रस निधी किस कभी का उपनाम था option B प्रत्वी सिंह तो प्रत्वी सिंह का जो उपनाम था वो था रस निधी नेक्स्ट है गाजर का रंगल पिगमेंट है तो option भी एंफोसाइनी philosophy कारण गाजर का रंग होता है वो लान होता है अगला कतन एक कारण है और कूट के दोरा आपको आणसर बताना है तो guys इसका हो जाएगा option C यह सस्द्षत है लेकिन आर आसते हैं, तो हम लोग कथन देख लेते हैं कि क्या है कथन क्या कहता है, उत्प्रेरक जो होता अभी क्रिया की दर को बढ़ा देता है सही है, अगला कोश्चन आपका है पारसनात के परवत पर किस धर्मा लंबी का तीर तिस्तल है Option C, जैन अगला कोश्चन आपका वनता है बाका टक, राजवन्स का संस्थापक काउन था Option A, बिंद्य सक्ती Next question आपका वनता है गाईस जोला मुखी उद्गार से निर्मित आकरती है Option B, डाइक और अगला है, जीवानों की खोज, किस बैग्यानिक ने की तो जैब जीवानों की खोज की थी, Option C, एन्टोनी वन, लिवेन हॉक ने जीवानों की खोज की थी अगला सूची एक को सूची टू से टू में समुदरी तट रेखा वा, उनसे सम्मत परिवासा दी गई है इन्हें सुमेलित कीजिए सूची एक में टट प्रकार हैं, और सूची टू में परिवासा है कूट के माद्यम से आपको मिलान करना है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका थोड़ा सा छोटा करते हैं, जिससे कि आपको पता चल जाए Option B वाला हो जाएगा ये वाला तो दोस्तों हम लोग जूम करके देख लेते हैं फिर मिलान करते हैं, देखिए B वाला है जिसमें से आपको पता ना है पहला है फ्योड तट, इसका हो जाएगा दूसरे से हिमानी करत उच भूमी के सागरिये जल के नीचे अंसता दसने से निर्मित होता है और फिर C डालमेशियन तट, डालमेशियन तट का हो जाएगा वो हो जाएगा पहले से सागरिये तटीये भाग में किसी निमने भूमी के डूबने से निर्मित तट फिर निमगन तट देखिए दोस्तों दुबारा से कर लेते हैं जो si है, si का जो हो जाईगा ऑछोते बाले से हो जाईगा डाल मेसियन दटका क्या हो जाईगा सागरी दटके सामान आंतर परवतिय कठकों बाले तटका अपतалन होने से निरमित फिरेन नीमा गन तट है इसका हो जाएगा पहले से इसकी जो परिवासा है सागरिय तटिय भाग में किसी निमन भूमी के डूबने से निर्मित तठ कहलाता है निमा गिन तठ अगला कोश्चन आपका है किसी एक इस्थान का अच्छांस निमन लिखित में से किसका संकेत तक है Option D ताप मान का अगला है बहे चोल सासक कौन था जिसकी हत्या बिरोधी भीड़ द्वरा की गई Option C अधिराजेंद्र फिर है एक निश्चित सीमा के बाद बित्तिय घाटे की ओर निश्चित रूप से रूप में अग्रसर करेगा Option C अगला है निमलिखित एक लोग प्रिये सूच में जैविक कीट नासी है Option C बैसिलस थरिंजियो जैनियस अगला है बाहट तट कहां की मुद्रा है सोरी बाहट कहां की मुद्रा है Option B थाइलेंड की अगला नीचे दिये गए सूचियों को मिलान कीजिए कूट के माद्यम से आपको मिलान करना है इसका थोड़ा सा छोटा करते है और फिर मिलान करते है Option D Option D बाला हो जाएगा पहला है ब्रहत प्रतिदर्सों के आधार पर चट्टानों का अध्यन इसका हो जाएगा पहले से भू आकरती बिग्यान फिर चट्टानों के स्वरूप आयू इस्तरों बाब बितरन का अध्यन इसका हो जाएगा तीसरे से अस्म बिग्यान फिर बिभिन इस्तला करतियों का विसुद अध्यन इसका हो जाएगा आपका चोथे से सनरचनात्मक बिग्यान फिर चोथा है परवतों की उत्पत्तिबा सन्रचना का अध्यन इसका हो जाएगा दूसरे से परवत पिज्ञान अगला कोश्चन आपका बनता है किस कमपनी के डिवेंच्च धारक उसके क्या कहलाते हैं Option B लेंदार होते हैं अगला है The Friends of Bells Cup किस खेल से सम्मंदित हैं Option C Golf Next है हैदर अली ने निम्न में से किस इस्थल को हैदर नगर के रूप में परिवर्तित कर दिया Option D बेद नूर अगला है समिदान सबा में हिंदी को राजवासा बनाने का प्रस्ताओ रखने वाले व्यक्ति हैं Option D गोपाल स्वामी आयंगर अगला है प्राथमिक बर्ण क्या कहलाते हैं Option C बे हैं जो अन्य बर्णों के मिस्रन से नहीं बनाए जा सकते अगला है पवन की गती दर्साने के लिए परियुक्त स्केल है Option C व्यूफोर्ट स्केल कहलाता है पवन की गती दर्साने के लिए अगला है कमान छेत्र विकास कारिकरम ये CADP के अंतरगत सामिल नहीं है तो इसका अंसर हो जागा Option D उप्रोक सभी सामिल नहीं है मतलब ये तीन कथन दिये गए हैं ये तीनों सामिल नहीं है आप पढ़ सकते हैं कुछ देर के लिए अगला है वैंक दर्के बढ़ने से क्या होता है Option है साख का संकुचन होता है अगला है निम्न देशों में से काउन सा एक स्थल रूद्र है Option है बोली बिया फिरे चिताई मंदर कहां इस्तित है Option B अलमोडा में चिताई मंदर इस्तित है अगला है अचानक मार टाइगर रिजर्ब किस राज में इस्तित है तो Option B अगला है गेमबिट सब्द का प्रियोग किया जाता है Option C चैस में जल का सुद्धतम रूप क्या होता है तो देखिए सबसे सुद्धतम जल जो होता है वो तो Option है बर्सा का जल अगला है किस सुल्तान ने सिकंदर सानी या दुतिय सिकंदर की उपादी ग्रहन की Option C अलाव दिन खिल जी अगला है कॉंटेक्ट प्रक्रिया कॉंटेक्ट प्रोसेस में सल्फर डाय ओक्साइड को सल्फर ट्राय ओक्साइड में परिवर्तियत करने की अभिक्रिया कहलाती है तो Option C उसमा छेपी भारत में किस माडल की सासन ब्यवस्ता को अपनाया गया है Option B विटरिस माडल अगला है पेट्रोल और अलकोहल का मिलाना कारवन की निवन्तम पतिसत्ता है Option C पिटवा लोहा में 1730 में हैदर अली ने नेमन में से किसके साथ संदी की Option A नाना फड़न बीस देश का पहला गिद्द प्रजनन केंदर कहां खोला गया है Option C धरम पुल असम निमने सूचियों को सुमेलित करना सूचि एक में स्थानी सर्द पवन है और सूचि टू में देश कूट दौरा मिलान करना है Option B पहला है बुरान इसका हो जाएगा तीसरे से सोवियत रूस फिरे बाईच का हो जाएगा दूसरे से फ्रेंस फिरे फ्राइ जेम इसका हो जाएगा चौते से ब्राजील फिरे पैमपीरो इसका हो जाएगा पहले से अगला भारतिये विज्यान Congress Association के सब्त्रों का आयोजन होता है Option B प्रतेक बर्स किसका सिद्दान्ध है की ब्यक्ती चाहे बदल जाए पर नियम नहीं बदलने चाहिए इसका अंसर हो जाएगा Option B सम्वेदानिक सरकार और निमलिखित में कौन सीत समुद्री धारा है Option D हम बोल्ट धारा Next सूची एक में क्या है भारत के सम्वेदान के अनुच्छेद को सूची टू उपबंद के साथ सुमेलिद कीजिए और सूचीयों के नीचे दिए गए कूट का प्रियोकर साही उतर चुनिए सूची एक में भारत के सम्वेदान के अनुच्छे सूची टू में है उपबंद और कूट के मादयम से आपको मिलान करना है इसका अंसर हो जाएगा Option C ये वाला पहला देखिए दोस्तों पहला है हमारा अनुच्छेद चौदा इसका हो जाएगा दूसरे से राज भारत के राजचेद में किसी व्यक्ति को बिधी के समच्च समता से या बिधियों के समान सनच्छन से बंचन नहीं करेगा और दूसरा है अनुच्छेद पंदा है इसका हो जाएगा पहले से राज किसी नागरिक के विरुद केबल धरम, मूलबंस, जाती, लिंग, जनम इस्थान या इनमें से किसी के अधार पर कोई विभेद नहीं करेगा अब बचा है तिसरा चोथा तो गाइज इसका हो जाएगा आपका देखे तिसरा है अनुच्छे सोला इसका हो जाएगा चोथे से राज के अधिन किसी पद पर नियोजन या नियोकती से समंदित विश्यों में सभी नागरिकों के लिए अफसर की समता होगी और डी है अनुच्छे सत्रा इसका हो जाएगा तिसरे से आपस्चिता कांद किया जाता है और उसका किसी भी रूम में आचरन निसिद्ध किया जाता है अगला है भारत में सवरवादिक प्राचेन परवत है ऑप्सन ए अरावली और हिरदय की दसा को कौन स्पष्ट करता है ऑप्सन भी एसीजी बहे बक्र जो कर की दर एवं कुल कर आए सिक्के समन्द को दर्साता है उसे कहते हैं option A लाफ और वक्र अगला है भारत में किस मुस्लिम साथसक ने जजिया कर का प्रश्चलन किया option B मुहमबद बिन कासिम मौराज का last question है कांच प्रिजम में होकर सोईद प्रकास के गुजणने पर यह बर्णों में बिखर जाता है क्योंकि option B भिन बर्ण प्रकास कांच में भिन बेग से गमन करता है तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें थैंक यू